नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका tiwary classes में। आज के इस वीडियो में कोंकणी भाषा के एक सुप्रसिद्ध रचनाकार मीना काकोडकर, उनका ही एक महत्वपूर्ण कहानी ओऽरे चुरुंगन मेरे, इसी का कथासार या सारांश को इस वीडियो में देखेंगे। किसी भी कहानी के कथासार या सारांश को समझ लेने से उस कहानी से संबंधित जो भी प्रश्न पूछे जाते हैं उसका उत्तर लिखना काफ़ी सहज हो जाता है। तो ओऽरे चुरुंगन मेरे मीना काकोडकर की एक हृदय विदारक कहानी है। यह एक निसंतान माता की कहानी है। इसमें निसंतान माता का ममत्व बोध है। वह अपने भतीजे को उसकी माँ के मृत्यु के बाद अपने पास ले आती है और हृदय का संपूर्ण ममत्व उस पर उड़ेल देती है। लेकिन कुछ ही दिनों बाद वह लड़का अपनी मौसी को दुख के दरिया में धकेलकर फिर से अपने पिताजी के साथ लौट जाता है। तो निसंतान माता के हृदय का मार्मिक चित्रण करने में मीना काकोडकर को महत्वपूर्ण सफलता प्राप्त हुई है। निसंतान माता की यंत्रणा और उसका मातृत्व, भारतीय समाज की अगर बात करें तो भारतीय समाज में सदियों से निसंतान माता को अभिशप्त माना गया है। संतान विहीन माता को सदा ताने सहने पड़ते हैं। मातृत्व को ही नारी जीवन की सार्थकता माना जाता है। तो ओऽरे चुरुंगन मेरे इस कहानी में उस मौसी के माध्यम से माता न बन पाने की यंत्रणा को रूपायित किया गया है। मौसी अपनी ममता को अपनी बहन के पुत्र पर दोनों हाथों से लुटाती है। मातृहीन बच्चे पर दयार्द्र होकर उसे अपने पास ले आती है, उसे तमाम सुख सुविधाएं पहुंचाती है। वो अपना काम छोड़कर भी उस बच्चे के साथ खेलती है, उसका ध्यान रखती है। तो इस विवरण से मौसी के सहज हृदय और भोलेपन की झलक मिलती है। उसने बच्चे की परवरिश करने में कोई कोताही न बरती थी। बच्चे के लालन पालन, उसके साथ खेल कूद, उसके संघर्ष से मौसी का जो मातृत्व लग रहा था कि अब साकार हो उठा। कभी बच्चे ने अगर हाथ नहीं हिलाया तो फिर मौसी दुखी हो जाती है और उस बच्चे के स्कूल से लौटने पर ही हाथ न हिलाने का कारण वह पूछती है।
दरअसल मौसी के इस कथन से उसका क्या है, ममत्व ही घुला हुआ है, है ना। अर्थात वो बच्चे के लिए चिंतित है, है ना। वो सोचती है कि आज बच्चा क्यों नहीं हाथ हिलाया, है ना। और जो वो बच्चा है, बच्चे का नाम है रघु, है ना। तो उसके अंदर मातृत्व को लेकर कहीं ना कहीं असुरक्षा भी है, इसलिए वो उस रात को रघु को चुरुंगन की कहानी सुनाती है। चुरुंगन चिड़िया के बच्चे को चुरुंगन आप कह सकते हैं, है ना। तो चुरुंगन और मौसी की कहानी के माध्यम से रघु और मौसी संकेतित है, अर्थात ये चुरुंगन और उसकी मौसी, ये तो संकेत है। मुख्य रूप से किसके बारे में बात हो रही है? रघु और उसकी मौसी के बारे में ही बात हो रही है। चुरुंगन की मौसी की यंत्रणा रघु की मौसी की यंत्रणा बनकर ही प्रकट होती है और प्रासंगिक कथा बिल्कुल छोटी सी है, लेकिन उसमें पैनापन है, वो उसमें मार्मिकता है और हृदय को द्रवित करने वाली भी है। चुरुंगन की मौसी की कहानी के बहाने रघु की मौसी ने अपनी भावनाओं को अभिव्यक्त किया है। चुरुंगन उड़कर चला गया, अर्थात जब तक छोटा था तो अपने मौसी के पास था, लेकिन जैसे ही बड़ा हो जाता है तो वो उड़कर चला गया। तो चुरुंगन वापस आ सकता है, ये उम्मीद तो है, लेकिन वो आता नहीं है। हृदय की प्यास और ममत्व की भूख मिटा सकता है, लेकिन यहाँ पर क्या है, चुरुंगन लौटकर आता नहीं है। तो यही बात, यही कहानी सुनाकर मौसी रघु को ये बताना चाहता है कि कहीं तुम भी ऐसा नहीं करना और तुम भी मुझे छोड़कर नहीं जाना। चुरुंगन की कहानी सुनाते समय मौसी का रोना मौसी के हृदय में भावी विरह की आशंका को ही प्रकट करता है, है ना। ये कहानी को सुनाते समय जब मौसी रोने लगती है, इसका मतलब मौसी यही सोचती है कि फ्यूचर में कहीं मेरे साथ भी तो ऐसा नहीं होगा। मौसी की स्थिति वैसी ना हो जैसी चुरंगन की मौसी की थी। तभी तो कहानीकार ने वर्णित किया है कि कहानी सुनाते सुनाते मौसी खुद ही रोने लगती। उसका रोना देखकर रघु भी रोने लगता। मौसी ने उसे गोद में लिटाया और थपथपाते हुए धीमे स्वर में वो गाने लगी, ओए रे चुरुंगन मेरे कब आएगा, प्यार करती हूँ तुमसे मैं, पर भूल गया रे तू।
इस तरह का वो गीत सुनाती है। मौसी ने पराये को पूर्णतः अपना बना लिया, लेकिन जब रघु को लेने उसके पिताजी अचानक आ पहुंचते हैं तो मौसी डर जाती है। अंततः कहा जा सकता है कि आलोच्य कहानी में मीना काकोडकर ने निसंतान मातृ हृदय की त्रासद स्थितियों को अत्यंत मर्मस्पर्शी ढंग से चित्रित किया है। मातृहीन बच्चे की मानसिक स्थितियों या बाल मनोविज्ञान ओऽरे चुरुंगन मेरे कहानी में आठ साल के बच्चे रघु की स्वाभाविक इच्छाओं और प्रतिक्रियाओं का चित्रण है। अर्थात इसमें बच्चे का जो अपना साइकोलॉजी है, अपना मनोविज्ञान है, उसको बहुत सहजता से वर्णन किया गया है। ये जो बच्चा है सीधे सीधे कह देता है, मुंह में कह देता है, है ना। वो जब पिताजी के साथ जाना चाहता है तो उसकी मौसी को बहुत ख़राब लगता है, लेकिन बच्चे क्या है, इसे बहुत आसानी से इस बात को कह देता है कि अब तो मैं वहीं जाऊंगा। बच्चे ने कुछ ही समय पहले अपनी माँ को खोया है। कहानी में मातृत्व की भावना को उभारने में मातृहीन बच्चे के मनोविज्ञान को भी बड़ी ही तन्मयता के साथ लेखिका ने प्रस्तुत किया है। इससे लेखिका की मनोवैज्ञानिक सूझबूझ के साथ माँ और बच्चे के बीच के प्रेम और अटूट रिश्ते का परिचय भी मिलता है। बच्चे का जैसा लगाव माँ के साथ होता है, वैसा पिता के साथ लगाव, जुड़ाव, प्रेम भाव नहीं हो पाता। मातृहीन बच्चे के लिए माँ की स्मृतियाँ ही जीने का सहारा होती है। तो रघु को भी पड़ोस की सुरंग की गोद में या फिर पिता के बगल में होने पर भी अपनी माँ की याद आती है। यहाँ पर सुरंग का बात, इसका भी क्या है, उल्लेख करना जरूरी है, है ना। जो उसके घर के बगल में ही रहती है, बहुत अच्छी है। रघु को सुरंग बहुत पसंद है और जो उसके पिता की जो शादी होती है, दूसरी शादी, तो वो भी सुरंग से ही होती है। तो ये भी क्या है, महत्वपूर्ण पात्र है इस कहानी में। वो वर्तमान की तुलना अतीत से करता है। माँ की याद में पिता को रोते देखकर बच्चे का रोना स्वाभाविक है। तो पिता रघु को सहलाते हैं तो उसे अपनी माँ के सहलाने की याद आती है। अर्थात उसके पिता के कार्यों में हो या फिर सुरंग के कार्यों में हो, रघु को हमेशा अपनी माँ ही याद आता था।
बच्चे के लिए माँ का स्थान कोई दूसरा नहीं ले पाता है, चाहे वो मौसी ही क्यों ना हो। लेखिका ने इस बाल सुलभ भावना को कहानी में अनेक स्थलों पर चित्रित किया है। जैसे मौसी जरा भी माँ जैसी नहीं दिखती, मेरी माँ सांवली थी तो ये मौसी तो गौरी गोरी है, है ना, इसी तरह का वो बात करता है। माँ के बगल में सोते हुए धुएं की अच्छी सी गंध आती थी। सुरंग की साड़ी से भी वही खुशबू आती है जैसे कि माँ की साड़ी से आती थी। उस गंध का चिंतन करते हुए मैं मौसी की बगल में जा घुसा। अर्थात वो जब मौसी के पास सोता है तो मौसी की साड़ी से वो गंध क्या है, नहीं आती है। तो इससे भी क्या है, रघु को थोड़ा सा डिफरेंट लगता है। मौसी के अत्यधिक प्रेम करने पर भी रघु हमेशा माँ की यादों में ही खोया रहता है। मौसी रघु को सौतेली माँ के अत्याचारों के बारे में बहुत सारी कहानियाँ सुनाती है, बताती रहती है ना कि सौतेली माँ बहुत डेंजर होती है, है ना, वो अपने सौतेले बेटे को एकदम ठीक से ध्यान नहीं रखती है। तो ये सब बात वो बता के रखती है। वो चाहती है कि ऐसे बात बता देने से रघु क्या है, अपने पिता के साथ नहीं जाएगा और उसके पास ही रह जाएगा। तो ऐसी बातें रघु ने सुन भी रखी थी। पिता और मौसी के वार्तालाप से रघु ने यह भी समझ लिया था कि उसके पिता ने दूसरी शादी कर ली है। तब तो वो शायद थोड़ा डर भी गया है ना, उसे ये लगने लगा कि अब तो सौतेली माँ आ जाएगी तो मुझे क्या होगा, बहुत सताएगी। तब ये सोचकर उसे रोना आया और माँ की याद में हिचकियों पर हिचकियाँ ही वो भरता रहा। ऐसा प्रतीत होता है कि कहानीकार ने आंखों देखा हाल ही बयां किया है। बच्चे चंचल होते हैं तो उनके मानसिक भाव भी स्थिर नहीं होते। माँ की याद में रोने वाले रघु को जैसे ही पता चलता है कि उसकी पड़ोस में रहने वाली मौसी सुरंग ही उसकी सौतेली माँ है, तो फिर उसकी मानसिक स्थिति तत्काल बदल जाती है। वो कहता है, कौन है वो? सुरंग, सुरंग। उसकी आंखें मानो चमक उठती है। हटो, सुरंग भी कभी सौतेली माँ हो सकती है भला? अरे वो तो कितनी अच्छी है। अर्थात जो सौतेली माँ का कॉन्सेप्ट उसके दिमाग में उसकी मौसी डाली थी, उसे लग रहा है ये तो गलत है, ये तो कितनी अच्छी है। उसके बगल में जब सोया था तब मुझे लगा था कि जैसे माँ की गोद में सोया हूँ। इसके बाद बच्चा खुश हो जाता है, कूदकर पिता के पास पहुँचता है और मौसी को छोड़कर पिता के साथ चलने को तैयार हो जाता है। मौसी को विश्वास नहीं हो पा रहा था कि रघु जब क्या है उसे छोड़कर चला जाएगा तो वो क्या करेगी। वो बहुत ज़्यादा क्या थी, दुखी थी। इसकी प्रतिक्रिया जो रघु पर होती है उसका चित्रण करते हुए कहानीकार लिखती है कि सचमुच यानी पगले, मौसी क्या पूछती है, जानती नहीं? उसने सिर हिलाया। रघु अपने पिता के साथ अपने गांव में स्वतंत्र खूब खेलने कूदने और अपने मित्रों के साथ रहने की बात से खुश है और उसे मौसी का किसी भी दुख का कोई चिंता ही नहीं है। रघु मौसी के यहाँ सारी सुख सुविधाएं होने पर भी एक बेगानापन महसूस करता है। वो पिता के साथ चलकर मछलियाँ पकड़ने, बाल सखाओं को ढेर सारे समाचार देने की कल्पना से प्रसन्न है। इसलिए रघु से जब पूछा जाता है कि यहाँ तुझे अच्छा नहीं लगता, तो रघु बिना किसी लाग लपेट के सीधा जवाब देता है, यहाँ मुझे अच्छा लगता था, पर पिता के साथ और भी अच्छा लगेगा। यहाँ बाल सुलभ चेष्टाओं से बाल मनोविज्ञान को उद्घाटित करते हुए लेखिका इन सब बातों को कहती है, है ना। रघु के व्यवहार से उनकी मनोस्थितियां और भी स्पष्ट हो जाती है। अर्थात बच्चे लोग जो सीधे सपाट बात करते हैं, इस कहानी में ये स्पष्ट होता है। बाल मनोविज्ञान की दृष्टि से ओऽरे चुरुंगन मेरे एक सफल कहानी है। मातृहीन बच्चे के मनोविज्ञान का सफल रूपायन करने वाली ये कहानी है। तो इस तरह से आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा लाइक शेयर कर सकते हैं। चैनल में नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इस वीडियो में मेरे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।